राजेन्द्र सिंह कॉलेज धिमश्री में चल रहे कैंप में 250 बालिकाएँ थल सेना की प्रशिक्षण ले रही हैं। कैंप के इस स्तर तक पहुँचने के लिए गर्ल्स बटालियन में पिछले दो माह में लगातार थल सैनिक कैंप में होने वाली विभिन्न प्रतियोगिताओं के मापदंड और नियमों के अनुसार बालिकाओं का चयन किया गया है।
राजेन्द्र सिंह कॉलेज धिमश्री में चल रहे कैंप में बालिकाओं को थल सेना का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। यूपी गर्ल्स बटालियन के कमान अधिकारी कर्नल रोहित खन्ना के निर्देशन में एटीसी 8 का प्रशिक्षण कैंप लगाया गया है। आगरा कॉलेज की company commander captain Rita Nigam का कहना है कि कैंप में 250 बालिकाएँ प्रशिक्षण ले रही हैं। कैंप के इस स्तर तक पहुँचने के लिए गर्ल्स बटालियन में पिछले दो माह में लगातार थल सैनिक कैंप में होने वाली विभिन्न प्रतियोगिताओं के मापदंड और नियमों के अनुसार बालिकाओं का चयन किया गया है। इसमें प्रत्येक बालिका कैडेट मई और जून की कड़ी धूप की परवाह किए बगैर अपने साहस और मेहनत से कैंप के लिए चयनित हुई है। एक यूपी गर्ल्स बटालियन के कमान अधिकारी कर्नल रोहित खन्ना ने स्टाफ के साथ बालिकाओं को प्रशिक्षण के दौरान firing, map reading, tent pitching, field craft, battle craft समेत विभिन्न प्रतियोगिताओं का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इसके साथ ही धिमश्री गाँव के आसपास के क्षेत्र में मानचित्र पर दर्शाए गए भूमिगत चिन्हों का वास्तविक निरीक्षण कराया जा रहा है। हथियार प्रशिक्षण में बालिकाएँ डीलक्स राइफल से ग्रुपिंग फायर, एप्लीकेशन फायर और स्नैप शूटिंग फायर का प्रशिक्षण ले रही हैं। देश सेवा के लिए प्रशिक्षण ले रही बालिकाओं में उत्साह दिखाई दे रहा है। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।